दर्शकों, आज एक बात बहुत गहरी होगी। क्यों? क्योंकि चंद्रमा ग्रह यानी चंद्रमा अगर लग्न में है तो थोड़ा गहराई ले लेते हैं, परंतु गहराई किस तरह की और किस तरह का प्रभाव डाल रहे हैं, यानी कि चंद्रमा अगर किसी के लगन यानी पहले भाव में है तो आपके जीवन पर कितना प्रभाव डालेंगे और कितनी गहराई तक प्रभाव डालेंगे। जैसे कि दर्शकगण, आप एक बात तो जानते हैं कि चंद्रमा हमारे मन का कारक होते हैं, पर क्या सिर्फ वो हमारे मन पर ही प्रभाव डालेंगे या हमारी पर्सनैलिटी पर भी डाल देंगे, हमारे धन पर भी डाल देंगे, हमारी पैतृक संपत्ति पर भी डाल देंगे? और क्या हमारे पास कोई ऐसी सावधानी है जो हम अपने दिमाग में रखें तो चंद्रमा हमारे लिए अशुभ हो तो शुभ हो जाएं या फिर अपनी अशुभ फल को थोड़ा सा कम कर दें। तो आइए बहुत विस्तृत जानकारी दूंगा कि चंद्रमा लग्न में कैसा प्रभाव देते हैं। वीडियो स्किप करे बिना देखिएगा दर्शकों, और हाँ, चैनल तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं Astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं दर्शकों। तो यदि चंद्रमा किसी व्यक्ति के लग्न में है जन्म के समय, तो एक तो बहुत ही साधारण बात है कि आपका जन्म लग्न और जन्म राशि एक ही हो गई। जैसे अगर किसी का मेष लग्न है और वहां पर चंद्रमा बैठे हैं पहले भाव में, तो हम हमेशा ही कहेंगे इस इंसान पर मेष लग्न और मेष राशि दोनों का प्रभाव है। अक्सर मैंने कमेंट्स में देखा है दर्शकों कि आप लोग ये पूछते हैं कि मान लीजिए हमारी वृश्चिक राशि है और हमारा वृश्चिक लग्न है तो प्रभाव कैसा पड़ेगा। दर्शकों, ऐसे में आप वृश्चिक लग्न या वृश्चिक राशि दोनों का प्रभाव लेंगे और वो भी एक ही रहेगा। इवन ये हो सकता है दर्शकों कि प्रभाव बहुत ज्यादा बढ़ जाए, क्योंकि डबल असर हो जाता है ना, इसीलिए। परंतु खैर ये वीडियो है कि अगर चंद्रमा लगन में बैठे हैं तो बैठे हुए ग्रह के अनुसार क्या फल देंगे। सबसे पहली रुचि बताते हैं आपकी कि चंद्रमा आपको क्या असर देंगे। एक बात बताइए दर्शकों, आप लोग ज्योतिष में रुचि रखते हैं तो आपको एक बात तो पता है, सबसे तेज चलने वाले ग्रह चंद्रमा, सबसे जल्दी अपनी यात्राओं को पूरा करने वाले ग्रह चंद्रमा। इसका मतलब आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जिसको अभी बोल दो ना चलो भाई घूमने चल रहे हो, बस सारे काम भूल जाएंगे और ये भी नहीं याद होगा कि कितनी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स होने वाली थी। यानी घूमने फिरने के लिए महाशौकीन व्यक्ति हो और लगन का चंद्रमा इस शौक को, इस इच्छा को बहुत बढ़ाता है। आप बहुत जगहों पर बहुत बार यानी रिपीटेड बार भी जाना पसंद करते हैं और कई जगह तो इतनी मनपसंद होती हैं जिनसे आप कभी बोर ही नहीं होते, यानी आपका मन ऊबता नहीं है, क्योंकि चंद्रमा लग्न में आपके मन की इच्छा को पूरा करता ही नहीं है। अब ये मत सोचिएगा कि ये मैंने नेगेटिव सेंस में बोला, ये मैंने ये बोला कि मन की इच्छा पूरी इसलिए नहीं होगी क्योंकि वह हमेशा तीव्रता के साथ अधिक गति से बढ़ती रहेगी, इसलिए नेगेटिविटी नहीं है कि चंद्रमा आपके मन की इच्छाएं तोड़ रहे हैं। लेकिन एक बात तो है कि बचपन के अंदर लगन के चंद्रमा बहुत परेशान करते हैं, किसी तरह शारीरिक दृष्टि से भी कर देते हैं, कभी मानसिक दृष्टि से भी कर देते हैं, परंतु लगन के चंद्रमा परेशानी तो देते हैं और खासकर बचपन में, जैसा मैंने अभी कहा। अब देखिए दर्शकों, एक बात और है कि लगन के चंद्रमा हमारी पर्सनैलिटी यानी हमारे रंग रूप पर कैसा असर डालते हैं। दर्शकों, ये बात तो पता है ना आपको कि एक शुक्ल पक्ष के चंद्रमा होते हैं और एक कृष्ण पक्ष के, यानी अंधेर और चांदन। अक्सर मैंने देखा है कि लोग ये मान लेते हैं कि लगन के चंद्रमा हैं तो व्यक्ति बहुत सुंदर होंगे। नहीं दर्शकों, आप देखिएगा आपके अनुभव डेफिनेटली बढ़ेगा इस बारे में। कुछ लोग सांवले होते हैं, कुछ बहुत गोरे होते हैं। ऐसा क्यों है? यहाँ पर अगर दोनों के लगन में चंद्रमा है तो फिर ऐसा क्यों हुआ? यही कारण है शुक्ल पक्ष का और कृष्ण पक्ष का। उसकी गहराई में जाके देखिए कि चंद्रमा का स्वरूप क्या है, उसके अनुसार आपको पता लगेगा कि लगन के चंद्रमा यहाँ बैठे हैं तो ये इंसान गोरे होंगे या सांवले होंगे। अब ये चाहे पुरुष हो या महिला, लेकिन एक बात तो पक्की है, वो क्या, रंग कैसा भी हो पर नैन नक्श चेहरे की रूपरेखा बड़ी प्यारी होती है। आपके हाव भाव भी अच्छे होते हैं, लेकिन इसमें क्रोध मत डाला करो। जैसे ही आप क्रोध डाल देते हो तो चंद्रमा का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर आ जाता है। वो क्या है दर्शकों, वो भी बताऊंगा दर्शकों। पहले कुछ और बात करते हैं कि चंद्रमा आपकी वाणी पर कैसा प्रभाव डालते हैं। वाणी पर चंद्रमा की बात, और वो भी लगन के अंदर, उसकी एक खास वजह है दर्शकों। कारण ये है कि चंद्रमा आपको सच से सामना करने के लिए तैयार कर देते हैं। अब ये सच से सामना क्या मतलब? इसका मतलब ये है दर्शकों कि आप जब बातें बोलना शुरू करते हो ना, तो बिल्कुल कोरी सच्ची बातें बोल देते हो, लाग लपेट के साथ गोलमोल करके बात करना नहीं आता। तो इस कारण आपकी वाणी कैसी रही? बिल्कुल प्रत्यक्ष। वो कहते हैं ना कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती, तो इसलिए आपकी बात आप इतने साफ सुथरे तरीके से देते हैं, यानी कहते हैं कि सामने वाले को बहुत ज्यादा बुरी लग जाती है।
आप तो कह रहे हैं कि हम तो सच बोलते हैं, हम झूठ नहीं बोल सकते, लेकिन दर्शकों कभी-कभी कुछ बातों को अगर पैकिंग अच्छी करके दी जाए तो बुराई क्या है। तो इसलिए लगन के चंद्रमा वालों, एक बात तो कहूंगा कि बात को इतना भी साफ सुथरे तरीके से मत बोलिए जो वो सच जरूरत से ज्यादा कड़वा लग जाए। वो मैं जानता हूं कि आप अपनी पर्सनैलिटी में परिवर्तन नहीं कर सकते, लेकिन लगन के चंद्रमा आपको प्रेरित करते रहते हैं कि आप जिंदगी में कुछ ना कुछ नया अपनी पर्सनैलिटी में प्रभाव बनाते रहें। अब यहाँ प्रभाव बनाने का मतलब ये है दर्शकों, जैसे हम सब जानते हैं कि चंद्रमा प्रतिदिन बढ़ते हैं, फिर एक समय के पश्चात घटते हैं, पर सच्चाई ये है कि यही बात आपके ऊपर भी लागू होती है। आप अपनी जिंदगी में उम्र के हिसाब से बहुत अच्छी मैच्योरिटी ले लेते हैं, लेकिन अगर कोई इस मैच्योरिटी को नहीं गेन करता, यानी उस एक्सपीरियंस का इस्तेमाल ही नहीं करता, सिर्फ अपने बचपन की मन की दुखी अवस्था में ही लगा रहता है, तो फिर ये चंद्रमा क्या है? ये है अमावस्या, यानी मन में बड़ी दुखी स्थिति। कई बार तो मैंने देखा है दर्शकों कि लगन के चंद्रमा होने के बावजूद इंसान को डिप्रेशन की गोलियां खानी पड़ती हैं। इसलिए कह रहा हूं दर्शकों, थोड़ा सावधानी। अभी तो कुछ और बात बताऊंगा मैं, सावधानी तो बाद में बताऊंगा। ये सावधानी तो मैंने साधारण तौर पर बताई है आपको, असली सावधानी तो वीडियो के अंत में बताऊंगा। लेकिन अभी एक बात और करते हैं दर्शकों, वो ये है कि इतनी सच्चाई मन में होने के बावजूद भी लगन के चंद्रमा हमेशा आपको प्रॉफिट और लॉस के बीच में झुलाते रहते हैं। यानी हर बात में आप क्या सोचते हैं, क्या इससे फायदा होगा या नुकसान। अब आप ये तो मत सोचिएगा दर्शकों कि मैं आपको पैसे से संबंधित कोई लालच की बात कर रहा हूं, वो बात नहीं है। धन हो, मान सम्मान हो, सामाजिक प्रतिष्ठा हो, हर विषय का फायदा और नुकसान की कैलकुलेशन हर पल चलती रहती है। फिर भी आप साफ-साफ बोलते हैं, ये आपकी काबिलियत है। इवन यही लगन के चंद्रमा आपको कभी-कभी दूसरों की बातों में उलझा भी देते हैं। क्यों? क्योंकि आप बहुत जल्दी अपने करीबियों की बातों में आ जाते हैं। थोड़ा सा तो ये कहूंगा दर्शकों कि कान के कच्चे होते हैं, कहीं से कोई खबर सुन ली तो एकदम से पूरी एनर्जी एक्सट्रीम पर चली जाती है, चेहरा तमतमा जाता है, एकदम लाल हो जाता है। आप कहेंगे आचार्य जी चंद्रमा चेहरा तमतमाना, ये तो कुछ मंगल के हाव भाव लग रहे हैं। ऐसा नहीं है दर्शकों। एक बात देखिए, जो चंद्र ग्रह पृथ्वी में समुंदर के अंदर ज्वार भाटा लाता है, वो चंद्र ग्रह आपके शरीर में क्या नहीं ला सकता।
तो इसीलिए सोचिए दर्शकों कि जब चंद्रमा आपकी फीलिंग्स को बढ़ाएंगे तो कैसा ज्वार भाटा लाएंगे। इसीलिए मैंने बोला चेहरा तमतमा जाता है। लेकिन क्या इस तमतमाहट में आप हमला करते हैं? नहीं। क्यों? क्योंकि ये कार्य तो मंगल ग्रह का है। चंद्रमा हमला नहीं करता, अंदरूनी दुखी हो जाता है, वहां से बोल बाल कर कहीं निकल जाता है और फिर अपने पर, जी हां, अपने पर किसी तरह से कोई कष्ट को बढ़ाता है। इसीलिए लगन के चंद्रमा वालों के लिए मैं हमेशा कहता हूं कि आप बोल दीजिए, बात को कह दीजिए, क्योंकि आप अपने मन की बात या तो कहेंगे नहीं या फिर इतना गुस्सा हो जाएंगे दर्शकों जो आपकी सेहत पर आ जाएगी। आपकी 90% बीमारियों का कारण क्या है? लगन के चंद्रमा का होना, वो भी इस रूप में जिसमें आप अपने मन की बात किसी से कहेंगे ही नहीं। क्योंकि देखिए ना दर्शकों, आज आपको किसी को कोई बात बुरी लगी, मान लीजिए आप उसे पोटली में बांध के अपने साथ ले जाएंगे, अब उसको पौधे की तरह बढ़ाएंगे, अब वो पेड़ होगा, फिर उसका फल निकलेगा। किसका फल आ रहा है ये? उस बुरी बात का, उस बुरी बात जो आपके दिल में लगी। इतना समय तक आप उस बात को अपने दिल में रखते हैं, यानी लगन के चंद्रमा एक तरीके से साधारण पानी को भी कभी-कभी विष में तब्दील कर देते हैं। इसी कारणवश दर्शकों मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर कोई बात बुरी लगी है तो हाथों हाथ निपटा लो ना, कह दो, कौन सा कहने में आप पीछे रखते हो। जैसे मैंने अभी कहा ना, सच का सामना, पर उस सच का सामना इतने वर्षों या महीनों के बाद नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसमें सिर्फ नुकसान किसका है? आपका। तो इसीलिए तुरंत हिसाब किताब निपटाइए। वैसे भी आप प्रॉफिट लॉस तो नापते रहते हैं। साथ ही एक और मजेदार बात कि आप जब पैसे का हिसाब किताब किसी को देते हो ना, तो पाई पाई का हिसाब किताब दे देते हो। मान लीजिए किसी ने आपको कोई जिम्मेदारी दी, यानी कोई कार्य सौंपा, बहुत अच्छे तरह से निभाते हैं उस कार्य को, कोई बेईमानी नहीं करते पैसे में। इसलिए मैं तो तकरीबन लोगों से कहता हूं कि किसी का अगर लगन में चंद्रमा है तो आप उसे पैसे का कार्य दे सकते हैं। पूरा आखिरी अठन्नी चवन्नी तक का हिसाब आपके हाथ में पकड़ा जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो क्या करते हैं, सच का सामना। पीठ पीछे उनको कोई बोले ये उन्हें बर्दाश्त नहीं है। इसलिए लगन का चंद्रमा एक बात कहता है, सामने से बोलो, हम भी सामने से बोलेंगे। लेकिन वो सामने से बोलते नहीं है। मुझे पता है आप पीछे से भी नहीं बोलते, पर मन में रख कर ले जाते हो। चाहते यही हो कि आमने सामने की बातचीत हो जाए। इसलिए कभी-कभी देखा है दर्शकों मैंने, लगन के चंद्रमा वाला जब आमने सामने बोलना शुरू करता है तो जबान लड़खड़ा जाती है। क्यों? क्योंकि बहुत वर्षों का हिसाब किताब मन में जमा हुआ होता है और बहुत जल्दी उस हिसाब किताब को बाहर निकालना चाहते हो।
इसलिए मैं एक बार दोबारा ये बात कह रहा हूं दर्शकों, इतने वर्षों तक मन की बात मन में मत रखो। साथ ही आपके जीवन साथी के साथ भी इसका क्या प्रभाव पड़ेगा ये भी बताता हूं, लेकिन पहले एक महत्वपूर्ण सूचना, वो ये दर्शकों कि अगर आप ये देखना चाहते हैं कि आपकी जन्मपत्री में कोई ग्रह किसी भाव में बैठे हैं और वहां पर कैसा फल दे रहे हैं, तो कैसे देखेंगे आप? आप हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहां पर आपको अन्य तरह की यानी कई तरह की प्लेलिस्ट मिलेंगी, जैसे मंगल का भविष्यफल, सूर्य का भविष्यफल, पर कहाँ? बारह भाव में। तो मंगल, सूर्य, ऐसे ही शनि ग्रह, गुरु ग्रह, राहु, केतु। कहने का तात्पर्य यह है दर्शकों, सभी ग्रह आपकी कुंडली में बैठे अनुसार क्या फल दे रहे हैं वो भी बारह भाव में। इसकी वीडियो बनाने के लिए एक छोटी सी कोशिश करी है हम लोगों ने। अगर आपको अच्छी लगे तो वहां तो वीडियोस को लाइक कीजिएगा, साथ में यहां भी लाइक कीजिएगा, और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बनिए ना हमारे सब्सक्राइबर। आपके ज्ञान और एंटरटेनमेंट यानी एजुकेशन और एंटरटेनमेंट में कोई कमी नहीं आने देंगे। चलिए दर्शकों आगे बढ़ाते हैं अपनी बात को। हम कह रहे थे जीवन साथी से संबंधित क्या बात है। देखिए दर्शकों, जीवन साथी के लिए भी एक सुझाव तो है यहाँ पर, वो अभी बताता हूं। पहले ये देखिए कि जीवन साथी के साथ संबंध कैसा रहता है लगन के चंद्रमा वाले व्यक्ति का। देखिए दर्शकों, लगन में चंद्रमा दो बातें एक्सट्रीम पर देते हैं, या तो बहुत कम उम्र में मैंने आपकी शादी होते देखा है, या फिर आपकी परंपराओं के अनुसार उम्र की गति आगे बढ़ जाती है, यानी अधिक उम्र में। कभी-कभी तो मैंने देखा है कि जिन परंपराओं में आप पले बड़े हैं उनमें कहीं अधिक उम्र हो जाती है और विवाह नहीं होता है। तो लगन के चंद्रमा वालों के लिए मैंने ये खास तौर पर प्रभाव देखा है जीवन साथी को लेकर। ऐसा क्यों होता है? कारण है दर्शकों, जैसे शनि ग्रह शनि शनि फल देते हैं ना, ऐसे ही चंद्र ग्रह दिखने में लगता है बहुत तेज चलते हैं, लेकिन डिसीजन लेने में आपके जीवन साथी से संबंधित समय लगाते हैं। इवन आपका विवाह जल्दी भी हो जाए तो भी आपसी सामंजस्य बैठाने में समय तो लगता है। आप बताइएगा कमेंट के थ्रू कि क्या सही में शुरू में सामंजस्य एकदम से बन गया विवाह के बाद या समय लगेगा। आपके कमेंट्स का इंतजार तो रहेगा। और वैसे भी मैं हमेशा कहता हूं, आपके पॉजिटिव हो या नेगेटिव कमेंट्स हो, हमारे अनुभव को वो बढ़ाते ही हैं दर्शकों। तो मैं ये कह रहा था कि जीवन साथी से संबंधित अनुभव ये रहता है कि जीवन साथी मिलने में समय भी लग सकता है, साथ ही जीवन साथी के साथ सामंजस्य बैठाने में समय भी लग सकता है, लेकिन फिर भी आपके जीवन साथी के लिए एक सुझाव है, वो क्या है? जैसा कि दर्शकों मैंने थंबनेल में लिखा है, जाने भी दो यारो, इसका क्या मतलब है यहां पर इसका मतलब समझाऊंगा, वो आपके लिए भी है और आपके जीवन साथी के लिए भी। बात को पकड़ कर बैठ गए तो जीवन साथी ही चला जाएगा।
ये बड़ी दुखद अवस्था हो जाएगी। इसीलिए जाने भी दो यारो, उसकी लॉजिक में मत घुसिए। आपके संबंध चंद्रमा ने ऐसे बनाए हैं कि आपको लॉजिक नहीं मिलेगा। भूल जाइए, मत ढूंढिए किसकी गलती थी, आपकी थी या आपके जीवन साथी की। गलतियां ढूंढने निकले तो चंद्रमा इतना विनाशकारी हो जाएगा कि मैं आपको समझा भी नहीं सकता हूं दर्शकों। इसलिए कह रहा हूं, जाने भी दो यारो, छोड़ दो उस बात को, उसकी गहराई में मत उतरिए। क्यों? क्योंकि चंद्रमा की गहराई में उतरना नामुमकिन के परे है। जो इतनी जल्दी पृथ्वी ग्रह को प्रभावित करते हैं, मैं फिर कह रहा हूं, वो आपके मन को कितना प्रभावित करेंगे, एक पल के लिए सोचिए। इसलिए वो क्षण जिसमें आप इतना परेशान हुए, वो क्षण जिसमें आपके मतभेद हुए अपने जीवन साथी के साथ, उन क्षणों को, उन पलों को भूल जाइए, उसमें बार-बार गोते मत लगाइए, नहीं तो क्या मिलेगा? ऐसा लगेगा जैसे जल में नहीं, विचारों में नहीं, कहीं ना कहीं विष में गोते लगा रहे हैं और मन और खराब होता जाएगा और संबंध टूटने की कगार पर आ जाएंगे। इसलिए ये सावधानी आपको दे रहा हूं दर्शकों। लेकिन दर्शकों, अब ये बात जरूर कहूंगा आपसे कि थोड़ा सा लगन के चंद्रमा के कारण आपको भी सुधरना चाहिए। क्या आपका मन ना एक तरह का शक उत्पन्न करता है। अब शक आते के साथ ही ये मत सोचिएगा कि आप अपने जीवन साथी के चरित्र पर शक कर रहे हैं। नहीं दर्शकों, ऐसी स्थितियां नहीं हैं। स्थितियां ये हैं कि आप हमेशा एक बात सोचते रहते हैं, अब चाहे वो जीवन साथी से संबंधित हो या समाज के किसी भी व्यक्ति से संबंधित हो जिससे आप वार्तालाप कर रहे हैं। क्या आप ये सोच रहे हैं कि जो ये व्यक्ति बोल रहे हैं इसमें कितना सच है और कितना झूठ है? हमेशा उसको तोल मोल करते रहते हैं। इसी के चक्कर में हर बात की तह में जाना चाहते हैं, हर बात में कभी-कभी आप घुस जाते हैं। क्या आवश्यकता है? कभी-कभी कुछ बातों को सामान्य तौर पे भी लिया जाता है दर्शकों। तो चंद्र लगन के यही कहते हैं कि जाने भी दो यारो और चीजों को सामान्य तौर पर लीजिए, फिर देखिए लगन के चंद्रमा कितनी शीतलता देते हैं। अब चाहे यहाँ शुक्ल के हों या फिर यहाँ किसी भी तरह से कृष्ण पक्ष के हों, वो आपको शांति देंगे, पर थोड़ा सा उनका प्रभाव अपने विचारों के अनुसार कम तो करना पड़ेगा। क्योंकि दर्शकों, यहाँ पर आपके पढ़ाई के लिए, आपकी कमाई के लिए लगन के चंद्रमा बहुत शुभ फल देते हैं। आप बहुत अच्छी एजुकेशन कर सकते हैं, बहुत अच्छी पढ़ाई यानी कमाई के साथ दोनों मिलके कर सकते हैं। आप अपना नाम, अपना मान सम्मान बढ़ा सकते हैं। बस यही ध्यान रखना है कि उस चीज को इतनी गहराई से मत ले लीजिएगा कि कभी-कभी आप पर डिप्रेशन का प्रभाव हो जाए। मैं जानबूझ के द्वारा इस शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं और यही है इस वीडियो की सबसे बड़ी सावधानी, क्योंकि लगन के चंद्रमा आपके विचारों के गोतों में आपको खुद ही गिरा देते हैं। वो फिर एक ऐसी दलदल हो जाती है जिसमें से आप बाहर आने की कोशिश करें तो और अंदर चले जाते हैं। लेकिन क्या कोई अच्छाई है। बहुत जबरदस्त अच्छाई है दर्शकों लगन के चंद्रमा की, वो ये है कि आप दूसरों की हेल्प करने में एक प्रतिशत भी पीछे नहीं होते हैं। मैंने वीडियो के बीच में बोला ना कि आपको अगर कोई जिम्मेदारी दे दो, आपको कोई पैसे का हिसाब किताब दे दो, तो आप पीछे नहीं हटेंगे। ठीक ऐसी अगर आपको कोई सहायता के लिए पुकारे, मतलब ही नहीं बनता कि लगन के चंद्रमा वाला मुंह मोड़ के खड़ा हो जाए। जिससे तू तू मैं में भी हुई है ना, झगड़ा भी हुआ है, उसके लिए भी उसके बुरे समय में तो साथ जाके खड़े हो ही जाएंगे, क्योंकि लगन के चंद्रमा क्या हैं? सामाजिक व्यक्ति। भाई चंद्र ग्रह सबके साथ मिलके चलते हैं। आप ज्योतिष की गहराई में जाके देखिए चंद्र ग्रह के शत्रु कितने हैं और मित्र कितने हैं। जरा सोच के बताइएगा कि क्या वैदिक शास्त्र में चंद्र ग्रह के बहुत सारे शत्रु हैं या बहुत ज्यादा मित्र हैं। कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा दर्शकों, क्योंकि उसके अनुसार ही आपको पता लगेगा क्या लगन के चंद्रमा सही में आपके शत्रु बना रहे हैं या फिर आपके मित्र बनाना चाहते हैं। और अंत में एक बहुत महत्वपूर्ण बात बताऊंगा दर्शकों, फिर वाणी को विराम, कि अगर आपका पैतृक संपत्ति का कोई बात चल रही है, कोई विवाद, या ये कहूं दर्शकों विवाद तो नहीं कहना चाहिए, कोई विषय चल रहा है कि क्या पैतृक संपत्ति हमें मिलेगी, बड़े मजे की बात है दर्शकों, शांतिपूर्ण तरीके से मिल जाएगी। बस आप एक काम करना कि आप कुछ मत करना, ठीक है दर्शकों। अगर आपने कुछ नहीं किया ना तो शांतिपूर्वक तरीके से मिल जाएगी, नहीं तो खामा खा बनता हुआ काम बिगड़ जाएगा। आपकी कमी नहीं है दर्शकों, ये लगन का चंद्रमा है जो हर बात सच बुलवाता है और सच के कारण सामना करते करते कभी-कभी बहुत सी बातें बिगड़ जाती हैं। दर्शकों, हो सकता है मेरी बात या आप किसी अदरवाइज यानी दूसरे तरह से एक्सेप्ट करें, लेकिन मैं तो यही कहूंगा कि लगन का चंद्रमा है तो मेरी बातों को बुरा मत मानिएगा और सिर्फ एक बात सोचिएगा, जाने भी दो यारो। तो आपको कैसी लगी वीडियो दर्शकों बताइएगा कमेंट बॉक्स में। लाइक तो कर ही दीजिए वीडियो को, और हाँ अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया, दो बार तो कहा मैंने, तीसरी बार फिर एक रिक्वेस्ट करता हूं, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। यहां तक वीडियो देखने के लिए सभी दर्शकगण का बहुत बहुत धन्यवाद।